Hello friends, welcome back to the Sahaj Sikho classes, जहां आप सीखते हैं सहजता के साथ। और आज हमारी यही वीडियो कंटिन्यू कर रहे हैं जिसमें हम लोग ने ये प्लेलिस्ट कंटिन्यू किए हैं CgAbeo Paper 2। इसमें आपकी FoundationOfEducation, शिक्षाकाआधार, इससे रिलेटेड 3 वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, जो कि फर्स्ट वीडियो थी मीनिंग ऑफ शिक्षा, मीनिंग ऑफ एजुकेशन। दूसरी वीडियो जो थी आपकी डेफिनेशन से रिलेटेड थी, first part, second part, second video थी। ये आपका थर्ड पार्ट है और इससे रिलेटेड जितने भी वीडियो हैं आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप लोग जा कर के खुद से चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। ये स्लाइड ऑलरेडी हमने डिस्कस कर दी है। इसमें से 6 आपके डेफिनेशन, 6 एजुकेशन के जो फिलोसोफर्स थे उनको हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है विद ट्रिक के साथ, जिससे आप उसको कनेक्ट कर सकते हैं डेफिनेशन को। तो अब हम लोग बाकी के 3 कंप्लीट करते हैं। तो जैसे अभी फर्स्ट हम लोग पढ़ते हैं डेफिनेशन गिवन बाय टैगोर। तो शिक्षा की परिभाषा टैगोर ने क्या दी है तो वो देखते हैं। ये कहते हैं कि सर्वोच्च शिक्षा वह है जो हमें केवल सूचना ही नहीं देती, अपितु हमारे जीवन और संपूर्ण सृष्टि में तारतम्य स्थापित करती है। मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन गैदर करना शिक्षा नहीं है, एजुकेशन नहीं है, बल्कि पूरी स-, जो संपूर्ण सृष्टि है उसमें हमारा क्या कनेक्शन है, इसको कहते हैं शिक्षा। और ये कहते हैं, ये इंग्लिश में ये दिया है, the wide, the widest road leading to the solution of all the problem is education. मतलब हमारी ये एक ऐसी वाइडेस्ट रोड है, ऐसी, म-, मतलब शिक्षा एक ऐसी चीज़ है जिससे हमारे हर एक प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस मिल सकते हैं। Widest road leading to the solution, solution लाती है of all the problems of education. In education, education में जितनी भी प्रॉब्लम्स हमारी हैं उन सब का सॉल्यूशन है, क्या है? एजुकेशन। एक और डेफिनेशन है जिसमें कहा गया है education means enabling the mind to find out the ultimate truth which emancipate us from the bondage of dust and giving us wealth, not of things but of inner light, not of power but of love, making this truth its own and giving ex-, experience, sorry, expressions to it. तो ये जो आपकी जो डेफिनेशन है ये इन्होंने टैगोर जी ने, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दी है। तो इसको हम लोग कनेक्ट कैसे करेंगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो आपकी जो थर्ड वाली डेफिनेशन है इस डेफिनेशन को आप लोग कनेक्ट कर लेंगे। देखिए, हर चीज़ का ट्रिक नहीं बन सकती इसमें, बस आप ये समझ लीजिए कि जो टैगोर जी हैं वो कवि भी थे, ठीक है, उन्होंने बहुत सारी पोएम्स लिखी हैं। तो ये वाली जो आपकी डेफिनेशन है इसमें बहुत सारी आपको राइमिंग्स मिल सकती है या आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं एक पोएम जैसा। जैसे इसमें लिखा है bondage of dust and giving us the wealth, not of things but of inner light, not of power but of love. ठीक है, तो इससे आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं कि ये थोड़ी राइमिंग्स आ रही है, तो ये कौन लिख सकते हैं, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखी है। ठीक है, इससे हो जाएगा। और बाकी जो ऊपर की जो और डेफिनेशंस दी हैं इसको थोड़ा सा हम कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, तो ये नेक्स्ट स्लाइड में है। देखिए, ट्रिक फर्स्ट आपकी क्या है, जो इंग्लिश में जो आपकी डेफिनेशन दी है उसको कनेक्ट करते हैं। देखो टैगोर जो है, टैगोर को हम लोग ने कनेक्ट किया है टाइगर। वाइडेस्ट रोड लिखा है तो वाइल्डेस्ट कर सकते हैं, वाइल्डेस्ट रोड, वाइल्डेस्ट मतलब जंगली, ठीक है, तो वाइल्डेस्ट रोड तो टाइगर से रिलेट कर सकते हैं, wild, wildest road, widest road को वाइल्डेस्ट रोड, तो ये wildest road leading to the solution of the problem, सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है, ठीक, is education, is called education. इसको आप लोग कनेक्ट कर लेंगे। सेकेंड ट्रिक आपकी क्या दी है, Tagore was also a poet, वो एक पोएट थे जो कि हमने उसको भी आपको कनेक्ट किया है। जो इंग्लिश वाली जो डेफिनेशन थी लास्ट वाली थर्ड, उसमें भी हमने राइमिंग्स बताई, लेकिन अब हिंदी में क्या लिखा है, कोई भी पोएम रहती है उसमें शब्दों के बीच का कनेक्शन रहता है, तभी तो वो पोएम बनती है। तो कनेक्शन मतलब तारतम्य बैठाना पड़ता है, हर एक शब्दों के बीच में एक तारतम्य बैठाना पड़ता है, मतलब एक कनेक्शन बैठाना पड़ता है। तो इससे आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। सर्वोच्च शिक्षा वही है जो हमारे, जो हमें केवल सूचना ही नहीं देती अपितु हमारे जीवन और संपूर्ण सृष्टि में तारतम्य स्थापित करती है। होप ये आप लोग को समझ में आ गया होगा, मतलब आप लिंक कर सकते हो और याद कर सकते हो, लेकिन आप सारी चीज़ों को जितने भी हमने डेफिनेशंस बताए उन सबको बार-बार रिवीजन करिए तो ये क्लियर हो जाएगा। अब टैगोर जी के बारे में इन्होंने और क्या चीज़ दी है, जैसे इनको कहते हैं कि ये फेवर करते हैं इंटरनेशनलिज्म फिलॉसफी को, स्पेलिंग मिस्टेक है, तो ये इंटरनेशनल, जो, इंटरनेशनलिज्म जो फिलॉसफी है उस पर बेस्ड है। जैसे आप लोग को पता है गांधी जी जो थे वो ने, ने, सॉरी नेशनलिज्म फिलॉसफी पर बेस्ड थे, लेकिन टैगोर जो है वो इंटरनेशनलिज्म फिलॉसफी पर बेस्ड है। मतलब जो भी ये एजुकेशन प्रोवाइड कराते थे अपने स्टूडेंट्स को, वो कोशिश करते थे कि वो कोई भी हो, चाहे वो इंडिया हो या इंडिया के बाहर के स्टूडेंट्स भी आकर के वो एजुकेशन ले सकते हैं। इन्होंने इंटरनेशनल मतलब, इंटरनेशनल एजुकेशन को उस, उस व्यू तक देखा है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ तक कि गांधी जी का आप लोग को समझ में आ गया होगा, वो नेशनलिज्म बेस्ड थे, ये इंटरनेशनलिज्म थे। तो अब हम लोग देख लेते हैं डेफिनेशन गिवन बाय फ्रोबेल। तो शिक्षा की परिभाषा फ्रोबेल के अकॉर्डिंग कैसे दी गई है, तो वे कहते हैं कि शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक की अंतःशक्ति को बाहर लाया जाता है। मतलब जो भी इनर पावर है एक बालक के अंदर, वो उसको किस तरीके से बाहर लाना, तो प्रक्रिया है, इट इज़ अ प्रोसेस, है ना। ये एक प्रोसेस है जिसके थ्रू हम लोग एक बच्चे के अंदर जो भी पावर है, इनर पावर है, उसको बाहर ला सकते हैं। Education is enfolded of what is already enfolded in the germ, is it is the process through which the child makes internal external. मतलब एक बच्चा इंटरनली और एक्सटर्नल कैसे वो बाहर ला सकता है, ये प्रोसेस है कैसे इंटरनली से उसको बाहर, बाहर की ओर लाना, जो भी उसका इनर पावर है, ठीक है। जब मतलब देखिए, जब मतलब होता है कि वो सारे प्रीशियस स्टोन्स या ये सारी चीज़ें, ठीक, तो वही मतलब एनर्जी या वो शक्ति जो बाहर लाना, ठीक है। तो फ्रोबेल, इसको कनेक्ट कैसे कर सकते हैं, तो ट्रिक इसमें दी गई है। फ्रोबेल, फ्रोबेल से आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं, बेल, बेल है ना। तो ये देखिए, एक बेल से आप लोग क्या कनेक्ट कर सकते हैं कि एक ऐसी बेल है जिसको आप रिंग करते हैं और आप लोग वो इनर से जो भी अंतः शक्ति है उसको बाहर ला सकते हैं। बेल बजाते हैं तो सब बच्चे बाहर आते हैं, वैसे ही वो शक्ति बाहर आ रही है, ठीक है। इंग्लिश में आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे आ, स्कूल में बेल बजती है तो बच्चे अंदर बाहर करते हैं, इंटरनल एक्सटर्नल कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए आप लोग को मीनिंग बस समझनी है, डेफिनेशन आपको पता है, डेफिनेशन को आप लोग याद कैसे करेंगे कि किसके द्वारा दी गई है, तो इसलिए आपको बताया, नहीं तो अगर आपको याद हो जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक। नहीं याद हो पाता है तो आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, बेल के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। तो अंदर और बाहर जाने के लिए बेल बजती है, तो उसके लिए आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं definition is given by Rousseau. तो शिक्षा की परिभाषा रूसो के द्वारा कैसे दी गई है, वो क्या, वो क्या कहते हैं कि शिक्षा क्या है। तो ये कहते हैं कि असल शिक्षा वह है जो मनुष्य के अंदर से उत्पन्न होती है, जो उसकी इंटरनली उत्पन्न होती है, वह शक्ति, वह व्यक्ति की आंतरिक शक्तियों को अभिव्यक्त करती। अभिव्यक्त करना मतलब बाह्य, देखिए मतलब वो जाहिर करती है, ठीक है। तो अंतः शक्ति जो उसकी इंटरनल, देखिए उस वाले डेफिनेशन में क्या था, वो इनर पावर को बाहर की ओर लाती है, बाहर लाना कहता है, ठीक है, तो वो बेल का हो जाएगा। लेकिन इसमें क्या है, जो उसके अंदर, अंदर से उत्पन्न होती है, मनुष्य के अंदर शिक्षा वह है जो मनुष्य के अंदर उत्पन्न होती है, वह व्यक्ति के आंतरिक शक्ति को अभिव्यक्त करती है, मतलब किसी के थ्रू वह अभिव्यक्त करती है, ठीक है। इंग्लिश में लिखा है, True education is something that happens from within the individual. It is an unfolding of, of his own latent power. उसकी जो पावर है उसको वो जाहिर करती है, अभिव्यक्त करती है। तो देखिए रूसो, रूसो से आप लोग रूठो बना सकते हैं, तो रूठो से आप लोग बना देंगे रूठना एक आंतरिक अभिव्यक्ति है। कायदे से देखा जाए अभिव्यक्ति होता है खुश होना, है ना, और दुखी होना, रोना, रूठना। तो वैसे ही रूठना एक आंतरिक इंटरनल अभिव्यक्ति है, एक एक्सप्रेशन है, ठीक है। तो वही चीज़ कही गई है, तो इसलिए आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं, ये आंतरिक शक्तियों की अभिव्यक्ति है, ठीक। अब इसमें रूसो ने क्या-क्या इसमें, अ, उन्होंने क्या दिया गया है, अ, इस एजुकेशन के फील्ड में उन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन किया है। तो रूसो को कहा जाता है, रू-, रूसो की जो फिलॉसफी है उसको हम लोग नेचुरलिज्म फिलॉसफी कहते हैं। अच्छा, अब नेचुरलिज्म फिलॉसफी इन्होंने कहा है it contains concept of natural state, natural man, natural civilization, ठीक है, मतलब सब कुछ नेचर से कनेक्ट इन्होंने किया है। अब नेचुरलिज्म फिलॉसफी क्या होती है इसको देख लेते हैं। तो naturalism is a philosophy with, with the belief that nature alone represents the entire reality. मतलब सिर्फ नेचर ही ऐसी चीज़ है जो कि वो पूरी रियलिटी जो है हमारे आसपास की वो सब कुछ रिप्रेजेंट करती है। There is nothing beyond, behind और अदर देन नेचर। नेचर के आगे और कुछ नहीं है, इससे ऊपर कुछ नहीं है। According to this philosophy human life is the part of scheme of nature. मतलब जो ह्यूमन लाइफ है वो पूरा एक तरीके से देखा जाए नेचर का ही एक पार्ट है, है ना। तो देखिए इन कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स से आपको याद होगा, प्रोग्रेसिव एजुकेशन किसने दी थी, वो आपकी जॉन डेवी ने दी थी, उन्होंने ही बताया था एक्सपीरियंशियल लर्निंग। नेचुरलिज्म आपका रूसो ने दी है। नेक्स्ट आपने पढ़ा इंटरनेशनलिज्म जो कि आपके टैगोर जी ने दी है। नेचुरलिज्म सॉरी नेशनलिज्म गांधी जी ने दी है। ऐसे ही करके और भी ये जो फिलॉसफी वाले, जब हम और अलग से वीडियो बनाएंगे जितने भी एजुकेशन के पार्ट्स बताए हैं, पॉजिटिव नेगेटिव ये सब हमने डिस्कस किया है, वो सारी जो चीज़ें हैं, ये पॉजिटिव एजुकेशन के बारे में आपको बताया कि इसमें है विवेकानंद जी ने, तो ऐसे वो अलग से वीडियो सेपरेट बनेगी, लेकिन थोड़ा-थोड़ा इससे आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। तो होप आप लोग को ये वीडियो समझ में आई होगी। और अगर आपको इससे रिलेटेड और जितनी भी वीडियो हैं वो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं, और आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं अगर आपको पसंद आई हो, सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो भी आपको लगता है कि इसको, इससे जिनको बेनिफिट होगा उनको आप शेयर भी कर सकते हैं। और आप अगर चाहते हैं इसी, अ, इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं, पीडीएफ वहाँ शेयर कर दी जाती है। Thank you so much.